तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि एम एस वर्ड फ़ाइल को हम एम एस PowerPoint में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आप जानना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं तो दोस्तों इस वीडियो पे लास्ट तक बने रहिए, देखते रहिए और सीखते रहिए। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करते हैं। तो यहाँ से दोस्तों मैं एम एस वर्ड ओपन कर लेता हूँ। दोस्तों अभी जो मैं एम एस वर्ड यूज कर रहा हूँ वो है एम एस वर्ड तीन सौ पैंसठ। अगर आपको जानना है कि MS Office तीन सौ पैंसठ अपने लैपटॉप या पीसी में कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं तो दोस्तों इसके रिगार्डिंग मैंने ऑलरेडी वीडियो बना दिया है, तो आप वो वीडियो देख सकते हैं और उसे देख करके दोस्तों आप अपने लैपटॉप या पीसी में माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस तीन सौ पैंसठ इंस्टॉल कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों हम लोग यहाँ से ब्लैंक डॉक्यूमेंट्स ओपन कर लेते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले इस तरह से आप अपने लैपटॉप या पीसी में माइक्रोसॉफ्ट वर्ड ओपन करेंगे। दोस्तों आप चाहे तो वॉइस टाइपिंग की मदद से यहाँ पे क्वेश्चन आंसर टाइप कर सकते हैं। जैसे कि दोस्तों यहाँ पे एक ऑप्शन दिया गया है, यहाँ पे दोस्तों वॉइस टाइपिंग का ऑप्शन दिया गया है, आप यहाँ जैसे क्लिक करेंगे उसके बाद दोस्तों आप जो कुछ भी बोलेंगे वो सभी चीज़ें यहाँ पे टाइप होता जाएगा। ठीक है, तो दोस्तों आप जैसे चाहे वैसे इसमें टाइप कर सकते हैं। ठीक है, तो आप अपना जो है पहले यहाँ पे कंटेंट टाइप कर लेंगे। तो मैंने दोस्तों ऑलरेडी कॉपी करके रखा है तो उसे यहाँ मैं पेस्ट कर देता हूँ। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हमने यहाँ पे जो है क्वेश्चन आंसर इसमें कॉपी पेस्ट कर दिया है। ठीक है, तो इस तरह से आप इसमें टाइप कर लेंगे या तो आप कहीं से कॉपी पेस्ट भी कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आप इसे थोड़ा सा फॉर्मेटिंग कर लेंगे। तो यहाँ पे मैं कंट्रोल ए से ऑल सेलेक्ट करता हूँ और उसके बाद दोस्तों मैं लाइनिंग स्पेसिंग में लाइनिंग स्पेस में जाऊंगा और यहाँ से दोस्तों रिमूव स्पेस आफ्टर पैराग्राफ इसे दोस्तों मैं सेलेक्ट कर दूंगा। तो इससे क्या होगा कि इसके बीच का जो भी लाइन स्पेस है ये रिमूव हो जाएगा। तो दोस्तों मैं मैनुअली भी इस तरह से लाइनिंग स्पेस हटा देता हूँ। ठीक है, और बाकी यहाँ पे दोस्तों सवाल और ऑप्शन के बाद जो है हम लोग थोड़ा सा लाइनिंग स्पेस रखेंगे। तो इस तरह से दोस्तों आप अपना जो है क्वेश्चन आंसर इसमें टाइप कर लेंगे। उसके बाद दोस्तों आप क्या करेंगे, इसे आप चाहे तो फॉर्मेटिंग कर सकते हैं। ठीक है, इसे यहाँ से चाहे तो आप सेंटर कर सकते हैं, जैसा भी रखना हो आप कर सकते हैं। ठीक है, अब दोस्तों इसे आपको बताना होगा कि कौन सा आपका सवाल है और कौन सा आपका ऑप्शन है। ठीक है, तो ये चीज़ें दोस्तों आपको पहले यहाँ पे बताना होगा। जैसे कि दोस्तों ये हमारा सवाल है। ठीक है, तो यहाँ से हम लोग इस सवाल को सेलेक्ट करेंगे और इसमें दोस्तों हम लोग अप्लाई कर देते हैं हेडिंग वन। ठीक है, ये हमारा हेडिंग वन है।
और उसके बाद दोस्तों ये जो हमारा ऑप्शन है इसे मैं सेलेक्ट करता हूँ और इसमें दोस्तों मैं हेडिंग सेलेक्ट, इसमें दोस्तों मैं हेडिंग टू अप्लाई कर देता हूँ, ठीक है। इसमें मैं हेडिंग टू अप्लाई कर देता हूँ। तो इसी तरह से दोस्तों आपको सभी में करना है, ठीक है। यानी कि सवाल को सेलेक्ट करना है और उसके बाद दोस्तों सवाल में आप हेडिंग वन अप्लाई कर देंगे, ठीक है। सवाल में हेडिंग वन और उसके बाद दोस्तों जो भी ऑप्शन है इसे आप सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से दोस्तों आप इसमें हेडिंग टू अप्लाई कर देंगे, ठीक है। तो इस तरह से दोस्तों आप सभी में कर लीजिए। इतना होने के बाद दोस्तों अब आपको क्या करना है, अब दोस्तों यहाँ पे आपको मिल जाता है क्विक एक्सेस टूल बार, ठीक है। अगर आप यहाँ पे ड्रॉप डाउन पे क्लिक करेंगे तो आपको मिल जाएगा, या तो दोस्तों ये चीज़ें आपको नीचे भी शो कर सकता है, जिससे कि यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ और इसे यहाँ पे मैं सेलेक्ट कर देता हूँ शो बिलो द रिबन, ठीक है। तो ये चीज़ें दोस्तों नीचे भी शो कर सकता है, या तो दोस्तों ये चीज़ें आपको ऊपर भी शो कर सकता है, ठीक है, इस तरह से। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ क्लिक करेंगे और उसके बाद दोस्तों इसमें एक ऑप्शन आता है मोर कमांड्स, ठीक है, मोर कमांड्स का ऑप्शन आता है, इस पर आप क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों कुछ इस तरह का विंडो ओपन होगा, ठीक है, कुछ इस तरह का डायलॉग बॉक्स ओपन होगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको क्या करना है कि यहाँ पे ड्रॉप डाउन पे क्लिक करना है और यहाँ से दोस्तों आपको ऑल कमांड्स ओपन कर लेना है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आप इसमें स्क्रॉल करेंगे, ठीक है, आप यहाँ से स्क्रॉल कर सकते हैं और स्क्रॉल करते हुए दोस्तों आपको इसमें सर्च करना है सेंड टू microsoft powerpoint, ठीक है, सेंड टू microsoft powerpoint. तो दोस्तों ये एस वाले कैटेगरी में होगा, तो थोड़ा हम लोग नीचे आ जाते हैं। तो दोस्तों यहाँ आपको मिल जाएगा सेंड टू microsoft powerpoint, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं कि ये वाला कमांड जो है हमें मिल गया है। तो दोस्तों आप इसे सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद दोस्तों ऐड पे आप क्लिक कर देंगे, ठीक है। ये मेरा ऑलरेडी यहाँ पे ऐड है, इसलिए दोस्तों यहाँ पे ये दोबारा ऐड नहीं हो पा रहा है, ठीक है। अगर मैं यहाँ से पहले इसे रिमूव कर लेता हूँ, ठीक है, तो आपके केस में दोस्तों ये कुछ इस तरह का हो सकता है। तो आप क्या करेंगे, इस वाले कमांड को इस तरह से सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे ऐड करा लेंगे। ऐड कराने के बाद दोस्तों आपको ओके कर देना है। इतना करते ही दोस्तों आपको यहाँ पे कुछ इस तरह का बटन मिल जाएगा और अगर आप यहाँ पे माउस कर्सर रखेंगे तो यहाँ पे लिखा हुआ आएगा सेंड टू microsoft powerpoint. तो इतना दोस्तों आपको सबसे पहले कर लेना है। इतना करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, बस इस बटन के ऊपर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं कि हमारा जो है सभी स्लाइड जो है PowerPoint में कन्वर्ट हो गया है, ठीक है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि सभी कंटेंट जो है हमारा अलग अलग स्लाइड में आ गया है। अब हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे इनेबल एडिटिंग पे क्लिक कर लेंगे। इनेबल एडिटिंग पे करते ही दोस्तों ये कुछ इस तरह से आ जाएगा, ठीक है। अब दोस्तों इसमें आपको क्या करना है, दोस्तों यहाँ पे हम लोग पहली स्लाइड को सेलेक्ट करते हैं, रिप्लेस पे क्लिक करेंगे, रिप्लेस फॉन्ट पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे दोस्तों जो भी फॉन्ट है इसे हम लोग कुछ भी नहीं करेंगे। उसके बाद दोस्तों नीचे वाले फॉन्ट पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे दोस्तों हम लोग पोपिंस सर्च कर लेंगे और रिप्लेस पे क्लिक कर देते हैं।
अगर इस तरह से नहीं होता है तो दोस्तों आप डिजाइन टैब पे क्लिक करेंगे। डिजाइन टैब पे क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे दोस्तों आपको क्लिक कर लेना है। यहाँ पे दोस्तों आपको फॉन्ट का ऑप्शन मिलेगा, फॉन्ट आप सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद दोस्तों इसमें से आप पॉपिंस फॉन्ट सेलेक्ट कर सकते हैं या जो भी आपका फेवरेट फॉन्ट हो वो फॉन्ट दोस्तों आप यहाँ से अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं कि जैसे मैं पॉपिंस फॉन्ट अप्लाई करता हूँ, ये देखिए तो दोस्तों देख सकते हैं कि हमारा फॉन्ट जो है चेंज हो जा रहा है। ठीक है, तो इस तरह से हम लोग फॉन्ट चेंज कर लेंगे। देखिए सभी का फॉन्ट बिल्कुल जो है अच्छे से चेंज हो गया है। अब इतना होने के बाद दोस्तों अब हम लोग जो है हर एक स्लाइड को थोड़ा सा डिजाइन कर लेते हैं। तो दोस्तों स्लाइड को डिजाइन करने के लिए अगर आपके पास MS Office 365 है तो दोस्तों इसमें आपको एक ऑप्शन मिलता है डिजाइन आइडिया का। ठीक है, डिजाइन आइडिया वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और जैसे दोस्तों आप डिजाइन आइडिया पे क्लिक करेंगे तो दोस्तों आपको कुछ इस तरह से ये सारी चीज़ें शो हो जाएगा। ठीक है, तो इसमें से दोस्तों आप जो भी फॉर्मेटिंग सेलेक्ट करना चाहें आप वो कर सकते हैं। जैसे कि दोस्तों ये वाला अगर हम सेलेक्ट करते हैं तो ये हमारा कुछ इस तरह से शो होगा कि इस तरह से यहाँ पे ये सवाल आ जाएंगे और इस तरह से ये हमारा इसके ऑप्शन शो होंगे। ठीक है, या तो दोस्तों आप इसमें दोस्तों आपको क्विज वाला जो है बहुत तरह का डिजाइन दिखाई देगा। जैसे कि अगर आप ये वाला फॉर्मेटिंग सेलेक्ट करते हैं तो यहाँ पे इस तरह से सवाल शो होंगे और इस तरह से इसके ऑप्शन शो होंगे। ठीक है, यहाँ पे आप इस तरह से भी रख सकते हैं। चलिए इस तरह से भी रख सकते हैं या तो दोस्तों आप चाहें तो इस तरह से भी रख सकते हैं। तो जो आपको पसंद हो आप वो वाला डिजाइन सेलेक्ट कर सकते हैं। सेम इसी तरह से दोस्तों आप दूसरे स्लाइड को भी डिजाइन कर सकते हैं, यानी कि आपको कुछ भी नहीं करना है। अगर आप दोस्तों माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस 365 अपने पीसी में इंस्टॉल कर लिए हैं तो दोस्तों आपको क्या करना है, बस स्लाइड को सेलेक्ट करना है। उसके बाद दोस्तों आपको डिजाइन आइडिया टैब पे क्लिक करना है। डिजाइन आइडिया टैब पे क्लिक करते ही दोस्तों आपके सामने इस तरह के बहुत सारे डिजाइन आइडिया यहाँ पे शो हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपको जो भी डिजाइन आइडिया दिया गया है आप उसे इस तरह से सेलेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, उसके बाद दोस्तों इसे हमें कुछ अलग तरीके से डिजाइन करना है। ठीक है, तो दोस्तों मैं थोड़ा-थोड़ा करके सभी डिजाइन इसमें अप्लाई करके दिखा देता हूँ कि आप किस तरह से इसे डिजाइन कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे क्लिक करते हैं और डिजाइन आइडिया पे क्लिक कर लेते हैं। दोस्तों यहाँ पे ये जो आंसर इसी स्लाइड में आ गया है, ठीक है, तो हम लोग इसे चाहें तो यहाँ से कट पेस्ट कर सकते हैं। यहाँ से दोस्तों हम लोग इसे कट कर लेंगे, ठीक है, और दूसरे स्लाइड में दोस्तों इसे हम लोग रख सकते हैं। ठीक है, इसे भी दोस्तों मैं थोड़ा सा डिजाइन कर लेता हूँ।
चलिए तो दोस्तों हमने सभी स्लाइड डिजाइन कर लिए हैं, ठीक है। सभी स्लाइड को डिजाइन करने के बाद दोस्तों हम लोग कंट्रोल ए से ऑल सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद दोस्तों ट्रांजैक्शन ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और यहाँ से दोस्तों मार्फो ट्रांजैक्शन अप्लाई कर देंगे। तो इस तरह से दोस्तों अब हमारा माइक्रोसॉफ्ट वर्ड से दोस्तों ये हमारा PowerPoint में कंटेंट कन्वर्ट हो गया है। अब दोस्तों यहाँ पे स्लाइड शो पे क्लिक करके और उसके बाद दोस्तों फ्रॉम बिगिनिंग पे क्लिक करके आप ये सारी चीज़ें देख सकते हैं। तो दोस्तों आप जैसे ही एंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ पे इस तरह से ये स्लाइड चेंज होगा। उसके बाद दोस्तों आप इसे इस तरह से पढ़ा सकते हैं, एक्सप्लेन कर सकते हैं, ठीक है। अगर दोस्तों आपको इसे एक्सप्लेन करना है, ग्राफिक Pen Tablet से कुछ लिख करके समझाना है तो दोस्तों आप कंट्रोल के साथ आप पी प्रेस करेंगे। उसके बाद दोस्तों आप इस तरह से ग्राफिक Pen Tablet की मदद से लिख लिख करके यहाँ पे चीज़ों को समझा सकते हैं। इरेज करना है तो दोस्तों आप ई प्रेस करेंगे तो यहाँ पे जो भी चीज़ें आपने लिखा है वो इरेज हो जाएगा। अगर दोस्तों मुझे पेन से वापस माउस चाहिए तो हम लोग क्या करेंगे, इसकी बटन प्रेस करेंगे एक बार, तो दोस्तों ये हमारा माउस बन जाएगा। उसके बाद दोस्तों हम लोग स्लाइड के ऊपर क्लिक करके नेक्स्ट स्लाइड में जा सकते हैं और फिर दोस्तों हम लोग नेक्स्ट सवाल को एक्सप्लेन कर सकते हैं। यहाँ पे ये सारी चीज़ें पढ़ सकते हैं, एक्सप्लेन कर सकते हैं। अब दोस्तों सही आंसर बताना है तो आप कंट्रोल के साथ पी प्रेस करेंगे तो ये दोस्तों माउस जो है आपका पेन बन जाएगा। उसके बाद दोस्तों आप चीज़ों को लिख लिख करके आप बड़े आराम से पढ़ा सकते हैं, बता सकते हैं। फिर दोस्तों आपको माउस चाहिए तो दोस्तों आप एक बार इसकी बटन प्रेस करेंगे तो ये माउस बन जाएगा। उसके बाद दोस्तों आप स्लाइड पे क्लिक करके नेक्स्ट स्लाइड में जा सकते हैं। तो इस तरह से दोस्तों आप बड़े ही आराम से बहुत ही आसानी से जो है एम एस वर्ड से PowerPoint में अपनी डाटा को कन्वर्ट कर सकते हैं। तो बस दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही। आई होप कि ये वीडियो, ये ट्यूटोरियल आपको पसंद आया होगा, बहुत ही यूजफुल लगा होगा। दोस्तों अगर ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कर हमारा मनोबल बढ़ाएं। दोस्तों अगर आप टेक मित्रा चैनल पे नए हैं तो इस तरह के टिप्स, ट्रिक और इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों मिलता हूँ फिर नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट ट्यूटोरियल में। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम।